आसू रुक ने रहे, इसका मतलब उसका खून भैरावा नमस्कार दोस्तों मैं अकले स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने चेनल AKB मीडिया में एक बार फिर से दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे सुपरिश्टा राजे देउगन के फिल्म ताना जिदा अंसंग वारियर के अब तक के टोटल वल्ड वाइट कलेक्शन के बारे में और आपको बताएंगे दोस्तों फिल्म ने अब तक इंडियन वोक्स ओफिस पर कितने करोड की कमई की साथ इसाथ फिल्म का ओर सिस कलेक्शन कितना हो चुका है तो चलिए दोस्तों सुरुवात करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो तो दोस्तों उम्रोत के डारेक्शन में बनी हिस्ट्रिकल वार ड्रामा फिल्म ताना जिदा अंसंग वारियर जिस फिल्म की लीडिंग इस्टार काश्ट में है बोलियोड के सिंगम, आजे देउगन, काजोल मेम, सेफ आली खान और सरत केलकर दोस्तों फिल्म रिलिज हुई थी 10 जनवरी को और फिल्म को इस वक्त बोक्स ओफिस पर चल रहा है सात्वा हपता बता दे दोस्तों फिल्म पहले हपते में जहां 3838 स्क्रीन पे रिलिज हुई थी वही दोस्तों फिल्म के पास सात्वे हपते में मुस्किल से 300 स्क्रीन के आसपास बची है लेकिन दोस्तों 300 स्क्रीन से भी कम होने के बाद ये फिल्म साथवे हपते में काफी सांधार कमई कर रही है जहां दोस्तों अगर बात करें फिल्म के अलग-अलग हपतों के टोटल कमई की तो दोस्तों ताना जिदा अंसंग वारियर फिल्म ने पहले हपते में कमाये थे इंडिया नेट कलेक्षन ओ था 119 करोड रुपे और दूसरे हपते में 78 करोड चोपल लाख रुपे और तीसरे हपते में 40 करोड 42 लाख रुपे और चोते हपते में 21 करोड 65 लाख रुपे वही पांचवे हपते में 10 करोड 41 लाख रुपे छटे हपत के दिन 63 लाक रुपे रवीवार के दिन 74 लाक रुपे और सोमवार फिल्म का कलेक्शन आया लगभग 40 लाक रुपे वही दोस्तों फिल्म मंगलवार भी बोक्स ओफिस पर लगभग 35 लाक रुपे की कमई कर रही है इसी के साथ दोस्तों ताना जिदा अंसंग वारियर का ओल नेट कलेक्शन हो चुका है 288 करोड रुपे वही इंडिया का ग्रोस कलेक्शन 330 करोड रुपे बात की जाए फिल्म के और सिस कलेक्शन यानि के इंडिया के बाहर की कमई की तो दोस्तो फिल्म का और सिसका फाइनल कलेक्शन लगपक 48 करोड यानि के 48 करोड रुपे रहा है इ दोस्तो फिल्म 308 करोड की वर्ल्ड वाइड मार्केट में ग्रोस कलेक्शन कर चुकी है बता दो दोस्तो फिल्म बॉक्स ओफिस पर हो चुकी है ओल टाइम ब्लोकबश्टर हेट हलाके दोस्तो अगर आभी तक भी आपने ताना जिदा अंसंग वारियर फिल्म नहीं देखी त